Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस lecture में हम स्टार्ट कर रहे हैं एक नया टॉपिक, that is biotechnology. अगर इंट्रोडक्शन की बात करूं what is biotechnology, तो biotechnology deal with the technique of using live micro organism, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज कर रहे हैं, बैक्टीरिया का, फंजाई, अलगी, इस टाइप से। मेनली बैक्टीरिया का, प्लांट्स, एनिमल्स, उनके पार्ट्स और उनके एंजाइम्स का। तो हम पूरे बैक्टीरिया का यूज़ कर रहे हैं, उसके पार्ट्स का, एंजाइम का, कुछ भी चीज़ का यूज़ कर सकते हैं to produce product and processes useful to human. जो हमारे काम की चीज़ें हैं उनको प्रोड्यूस करना, जैसे कि इंसुलिन प्रोड्यूस करना, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी जो वर्ड दिया था नाइनटीन सेवनटीन में कर्ल अर्के ने दिया था, not so important. Technology involve cutting and pasting of D N A. इसको ज़रा समझते हैं, इसमें क्या होगा, बहुत ध्यान से बायोटेक का मैं एकदम सार बताने जा रहा हूँ। हम क्या करेंगे, बैक्टीरिया का प्लाज्मिड लेंगे और बैक्टीरिया का जो प्लाज्मिड है उसमें लगाएंगे एक कट, तो ये जो प्लाज्मिड है ये हो जाएगा ऐसा। और अगली स्टेप में ये एक दूसरा पोर्शन, ये इसको हम इससे ज्वाइन कर देंगे नेक्स्ट स्टेप में, ठीक है। और ये जो अब प्लाज्मिड बन गया, ये अब हमारा काम करेगा। इसको समझाता हूँ, बहुत बेसिक चीज़ है। देखो, आपको पता है जो प्लाज्मिड होता है, प्लाज्मिड के बारे में चीज़ें बता देता हूँ। प्लाज्मिड जो होता है वो खुद से रेप्लिकेट करता है। तो हमने ऐसा प्लाज्मिड में अपना जो काम का, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए किसी कोई बीमारी है और उस बीमारी में उसको एक सिंगल जीन डिसऑर्डर है, अब जीन उसकी बॉडी में नहीं है, वो हमको वो जीन उसकी बॉडी में भेजना है। ये रहा वो इंडिविजुअल, इस इंडिविजुअल की बॉडी में हमको ये जीन भेजना है ताकि उसकी बीमारी ठीक हो जाए। ये जीन आप भेजो कैसे? ऑब्वियस सी बात है, कोई ना कोई वेक्टर लोगे, वेक्टर प्लाज्मिड हो सकता है या कोई वायरस नहीं, कुछ भी एक्स वाई जेड ले सकते हैं हम। तो ये प्रोसेस जो है वो बायोटेक होती है। जो लोग इसको पहली बार सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, वो थोड़ी शांति बनाए रखें, बहुत अच्छा टॉपिक है और एक बार में समझ आता है, ठीक है। पहले इसकी बेसिक थ्योरी को पढ़ लेते हैं, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। Presence of plasmid in bacteria, actually में ये एक बहुत ज़्यादा यूनिक फीचर है और ये हमारे लिए बहुत अच्छा फीचर है। हम एक्चुअली में इसी का सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब मैं बताता हूँ आपको बेसिक्स। ये रहा बैक्टीरिया, आपको पता है इसका सर्कुलर डी एन ए होता है इस टाइप से कुछ, ठीक है। और इसके अलावा एक और सर्कुलर डी एन ए होता है जो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल, यानी जो बैक्टीरिया का मेन डी एन ए कंटेंट है उससे हटके एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल। प्लस ये ऑटोनोमस रेप्लिकेशन शो करता है। क्या करता है? ऑटोनोमस रेप्लिकेशन, यानी खुद से ही रेप्लिकेट हो जाएगा, इसको बैक्टीरिया से कोई लेना देना नहीं। अगर मैं इसको आपकी बॉडी में डाल दूं तो खुद से रेप्लिकेट हो जाएगा, खुद की कॉपी बना लेगा। अगर ये है तो खुद की कॉपी बना लेगा बिना किसी से पूछे। ये है इसका फायदा और इसी का हम फायदा उठाते हैं। नेक्स्ट, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस, ये वो एंजाइम है जो डी एन ए को किसी एक स्पेसिफिक जगह पे काटते हैं, जो डी एन ए को किसी एक स्पेसिफिक जगह पे काटते हैं, ये उन एंजाइम का नाम है, ठीक है।
Molecular scissors इन्हीं का नाम है क्योंकि ये molecule, D N A is a molecule, उसको काटने का काम कर रहे हैं। Berg has often considered as father of genetic engineering, शायद कभी एम सी क्यू में आ जाए। Next, Cohen and professor Boyer institute introduced a piece of gene containing foreign D N A into plasmid of E coli. क्या समझा है इनने? ये प्रोफेसर हर्बर्ट बोयर और प्रोफेसर स्टैनली कोहेन जो NCERT में दिया हुआ है ना, उन लोगों ने क्या किया था, एक piece of gene containing foreign D N A, यानी कि एक piece of gene containing foreign D N A, जो जो मैंने अभी एग्जांपल बताया था ना, कंटेनिंग फॉरेन डी एन ए, उसको उन्होंने ई कोलाई के प्लाज्मिड में अटैच कर दिया था। यही इनने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की थी और यहीं से बायोटेक्नोलॉजी की स्टार्ट हुई। तो ये होता है प्लाज्मिड, इसके एक पोर्शन को काटा और उसमें हमने अपना जो भी काम का जीन है, जीन ऑफ इंटरेस्ट बोलते हैं उसको, उसको ऐड कर दिया। Now definition of biotechnology by European Federation of Biotechnology. Biotechnology is the integrated use of biochemistry, microbiology and engineering science in, uh, in order to achieve technology industrial application of the capabilities of microorganism, cultured tissue and cell parts thereof. ये जो डेफिनेशन है ये यहाँ की बजाय आप जो NCERT है, जो NCERT की प्रॉपर डेफिनेशन है वहाँ से ही पढ़ना, क्योंकि मैं ये समझाने के लिए बनाई है और ये समझाने वाली डेफिनेशन आपके एमसीक्यू में नहीं आने वाली, क्योंकि अगर वो आपको रटने को बोलेंगे वो डेफिनेशन तो as it is same words के साथ वहीं की देंगे, ठीक है ना। ये समझाने के लिए इंपॉर्टेंट। कैसे? ये इंटीग्रेशन है माइक्रोबायोलॉजी का, बायोकेमिस्ट्री का और इंजीनियरिंग साइंस का, और इन तीनों की मदद से हम क्या कर रहे हैं, एक नए तरीके का डी एन ए सर्कल बना रहे हैं जो हमारे काम का है, ठीक है ना। ये इसमें समझाने की कोशिश की गई। अगर मैं डायग्रामेटिक समझाऊं तो आपने देखा होगा ये रहा एक डी एन ए, उसमें हम अपने काम का जीन ऑफ इंटरेस्ट इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ये होता है। Now next, दो मेन टेक्निक हैं, एक जेनेटिक इंजीनियरिंग है और एक केमिकल इंजीनियरिंग। जेनेटिक इंजीनियरिंग में क्या होगा कि हम अल्टर कर रहे हैं, जो जेनेटिक मटेरियल है उसको चेंज कर रहे हैं, और केमिकल इंजीनियरिंग में क्या होगा, मेंटेन the sterile condition, क्योंकि हमने जो भी एक्स वाई जेड मान लीजिए हमने जेनेटिक इंजीनियरिंग की मदद से वो जो प्लाज्मिड है उसको चेंज कर दिया, अपने काम का जीन भी दे दिया, अब उसको ऑर्गेनिज्म के अंदर ट्रांसफर भी कर रहे हैं, फिर क्या उसको ऐसे ही छोड़ दोगे? ये भी तो देखोगे कि वो ठीक से काम कर रहा है या नहीं। तो वही केमिकल इंजीनियरिंग, उसको ठीक से काम करने के लिए स्टेराइल कंडीशन प्रोवाइड करना। Next, construction of first artificial recombinant D N A. तो first artificial recombinant D N A constructed by professor Stanley Cohen and Herbert Boyer, मैंने अभी बताया था ना, उनने प्लाज्मिड और वो किया था। Next, they cut the piece of D N A from plasmid. उन्होंने किस तरीके से, जो बैक्टीरियम था साल्मोनेला टाइफी उसका प्लाज्मिड लिया, जो बैक्टीरियम था साल्मोनेला टाइफी उसका प्लाज्मिड लिया, उसको थोड़ा अच्छा प्लाज्मिड ले लेते हैं, उसका प्लाज्मिड लिया और उसको एक स्पेसिफिक लोकेशन पे काटा, यही इन्होंने किया। और हमारा जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है, जो मान लो ये है, उसको वहां पे उसकी जगह अटैच कर दिया। बस ये प्रोसेस थी और इसी को हम जेनेटिक इंजीनियरिंग बोलते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस करने के कुछ बेसिक स्टेप्स हैं। ये बेसिक स्टेप जो है वो जनरली हमें जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, जैसे कि अब मान लीजिए जो वो प्लाज्मिड बनाया उसमें हमने अपने मतलब का डी एन ए डाला और वो मैं आपकी बॉडी के अंदर डालूँ, तो आप कौन हो जाओगे? जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म, आपके जीन्स को मॉडिफाई कर दिया गया है। तीन बेसिक स्टेप होती हैं, identify of gene with desire character या डिजायर जो हमको एक्स वाई जेड जो भी कैरेक्टर चाहिए उससे उसको इंट्रोड्यूस करना, ठीक है ना, identify D N A into the host, maintenance the maintain करना। मैंने बताया था ना, कभी भी आपने कोई काम किया है, जैसे आपने प्रोजेक्ट बनाया, तो आप देखोगे तो कि उस प्रोजेक्ट को क्या रिव्यूज़ मिल रहे हैं। ऐसा तो नहीं बना के स्कूल पे फेंक दिया, हालांकि किया होगा, लेकिन फिर भी यहाँ पे एक्चुअली में ऐसा होता है, आपने कुछ भी रिकॉम्बिनेंट डी एन ए बनाया, होस्ट के अंदर ट्रांसफ़र किया, जैसे किसी को बीमारी है, आप डॉक्टर हो, तो उसके अंदर आपने ट्रांसफ़र किया, आप उसको देखोगे तो कि उसकी बीमारी ठीक भी हो रही है या नहीं। तो ये वही चीज़ है। डी एन ए कौन सा भेजना है उसको आइडेंटिफाई करना, डी एन ए को इंट्रोड्यूस करना और बॉडी के अंदर देखना कि वो ठीक से काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो ये बेसिकली जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म के बारे में इनफ था। आगे का हम नेक्स्ट lecture में पढ़ेंगे। I hope आपको ये lecture समझ आया होगा। Thank you.